ना, ये दरअसल कांकेर में एक जो जल जंगल ज़मीन का मसला जो पूरे बस्तर में हम देखते हैं, आप लोगों को लगता है कि यहाँ पर एक बड़ा मुद्दा है?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
नहीं लगता।
यहाँ पर अभी।
बिल्कुल जल जंगल जमीन का मुद्दा है। केंद्र की शासन ने जो है वन अधिकार अधिनियम को यहाँ शिथिल कर दिया है। अगर उद्योगपतियों को आज यहाँ बस्तर में ज़मीन चाहिए तो ग्राम सभा को उन्हें एक तरीके से समाप्त कर दिया है। वन संरक्षण अधिनियम जो 1927 है, उनको में भी इन्हें इन्होंने नया ड्राफ्ट लाया है जो अफसा अफसा जो कानून है उससे भी खतरनाक है। कोई भी एक डिप्टी रेंजर जो है किसी को गोली मार सकता है अगर एक आदिवासी जंगल में लकड़ी लेने जाता है तो। तो बस्तर क्योंकि आदिवासी बाहुल्य है तो यहाँ जो आदिवासियों के लिए जो कानून है, ऐतिहासिक जो उनके साथ अन्याय हुआ है, उसको वो तोड़ने मरोड़ने में लगी हुई है, ये बहुत गलत।
आपके हिसाब से तीन मुद्दे मैं अगर जानना चाहूँ तो क्या है?
देखिए, तीन मुद्दे में अगर बोलेंगे जल जंगल जमीन की अगर बात करें तो यहाँ का जो प्राकृतिक बस्तर का जो परिवेश है ये आरक्षित है और गौड़ आदिवासी और जो यहाँ का जो लोकल लोग हैं तो निश्चित रूप से इन लोग यहाँ स्थानीय है। ये ये मानते हैं कि हमारे जो अधिकार है जल और जंगल जमीन, जिसमें ये कोई सरकार है वो अपना उद्योग लगा रहे हैं, कोई ये फैक्ट्री लगा रहे हैं, इसका वो विरोध करते आए हैं। तो ये भी एक तरह की बात।
ले, लेकिन कांग्रेस भी कहती है कि हम उसकी आ, आ, तमाम वनोपज की फैक्ट्री लगाएंगे, कारखाने लगाएंगे, वो कैसे लगाएंगे?
देखिए, जो भी अगर राजनीतिक दोनों पार्टी की बात करें तो वो कहीं भी अपनी बातों पे खरे नहीं उतरे हैं, कम से कम बस्तर में। जब जब चुनाव की बारी आती है तो दोनों पार्टी आमने सामने हो जाता है और अपना अपना जो बात है वो कहने लगते हैं। तो यह।
ठीक, आइए आप महिलाओं से हम बात कर लेते हैं, उनकी भी राय ले लेते हैं कि आखिरकार क्या सोचती हैं महिलाएं।
अ, मुझे लगता है जिस तरह से बीजेपी की यहाँ इस क्षेत्र में पराजय हुई है और छत्तीसगढ़ में ऑलमोस्ट इन्होंने साफ़ी कांग्रेसी मतलब इन्होंने साफ़ी कर दिया बीजेपी को, इसकी लहर है और असर।
तो इसका असर अभी भी दिखाई देगा। आप क्या कहती हैं?
जी, इसका भी लहर दिखाई देगा और हमारे यानी बहुत बहुत से कांग्रेस जीतेगी।
हाँ, आपके हिसाब से क्या मुद्दा है सबसे बड़ा?
देखिए, कोई भी आए, पॉलिटिशियन कोई भी आए, इम्पॉर्टेंट है पब्लिक का जो मुद्दा है वही होना चाहिए। पब्लिक के मुद्दे जैसे ब्लैक मनी, डिमोनेटाइजेशन, इस पर सरकार ने जो बड़े बड़े वादे किए थे, बहुत ही बड़े बड़े वादे किए, सौ दिनों में ब्लैक मनी बिल्कुल पूरे नहीं हुए।
वो पूरे नहीं हुए। जी
जी हाँ, और सबसे बड़ी बात है कि दो करोड़ लोगों को जो रोज़गार देने का जो वादा किया था उस वो तो आज तक हो नहीं पाया। और यहाँ तक कि अभी मोदी जी ने खुद कहा कि अभी तक कितने लोगों को मैंने रोज़गार दिया है उसका डाटा भी अपडेट नहीं है।
चलो, एम्प्लॉयमेंट एक बहुत बड़ा मुद्दा है, आप क्या कहते हैं बताइए।
एम्प्लॉयमेंट की समस्या की बात जो हमारे भाई कर रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। पाँच साल की सरकार में भाजपा की नरेंद्र मोदी सरकार ने कौशल विकास और कौशल उन्नयन के नाम से बेरोजगारों को स्वरोजगार के माध्यम से उनको रोजगार उपलब्ध कराने का का प्रयास किया है। और हर किसी को तो आज सरकारी नौकरी नहीं मिल सकती, स्वरोजगार अपनाना ही पड़ेगा आज।
चलिए, ये ये तमाम राय है, ओपिनियन है आ, हमारे साथ में जो लोग हैं। मैं एक अंतिम जो है और टिप्पणी ले लेता हूँ, आइए।
आइए जल्दी से संक्षेप में।
संक्षेप में मैं ये कहना चाहूँगा कि मोदी जी और भारतीय जनता पार्टी का जो संकल्प है, उस संकल्प को यदि हम टैगलाइन में कहें तो बच्चों को पढ़ाई, युवा को कमाई, बुजुर्गों को दवाई, किसानों को सिंचाई और जन जन की सुनवाई, ये हमारा लक्ष्य है, भारतीय जनता पार्टी का लक्ष्य है।
हम्म। चलिए चलिए अब ये।